हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, वेलकम टू द channel. कैसे हैं आप सभी, मुझे कमेंट करना। काफ़ी दिनों के बाद जो है मैं वीडियो पोस्ट कर रही हूँ। तो मॉर्निंग के जो सारे काम वगैरह करके मैं यहाँ पे आ गई हूँ सारे कपड़े जो हैं वो ड्राई करने के लिए। और साथ में मेरी माशू भी है यहाँ पे, आप देख सकते हैं उधर वो खेल रही है। नित्या जो है वो स्कूल चली गई है। तो माशू भी ना मतलब बस मेरे ही आगे पीछे घूमते रहती है। आप किसी काम को करें और उसमें जो है मतलब उस तरह की उम्मीद नहीं मिलती है ना तो धीरे धीरे मन ना मतलब छोटा होने लगता है। तो बस ऐसे ही था मेरे साथ भी। मैं वीडियो तो रोज़ मतलब ट्राई करती हूँ पोस्ट करूँ, अपलोड करूँ, पर होता क्या है ना, मुझे अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिलते हैं तो मन भी नहीं करता है। तो बस इसी तरह से ना मैं ऐसे थोड़ा डिले कर रही थी। फिर मैंने सोचा मैं घर पे ऐसे बोर ही होती हूँ तो चलो यही एक काम है जो मैं कर लेती हूँ। और मैं जब भी ऊपर आती हूँ ना तो कपड़े डालने तो माशू को होता है कि एक बार भाई ये साइकिल पे तो मुझे घुमाओ तो बस मैं ऐसे ही उसको जो है यहाँ पे थोड़ा सा घुमा रही हूँ। और बस वो जो है उतना ही क्लिप था। देखिए मैंने फिर से वो जो है क्लिप उतना ही शूट किया है। अब ये है नेक्स्ट डे, ये इवनिंग का टाइम है। मैं यहाँ पे जो है दाल सोक कर दी हूँ। सोच रही हूँ मैं डिनर में दाल बनाऊंगी और अभी मैं पकौड़े बनाने जा रही हूँ। तो ये चने हैं, काले चने, ये देखिए ये बॉयल है। मैंने इनको सुबह सोक किया था और अभी जो है इसको एक विसल, सिर्फ एक विसल जो है लगा दिया है। और अब मैं जो है इसके पकौड़े बनाऊंगी। वैसे मैंने ये रेसिपी बहुत बार शेयर की है। और यहाँ पे ना ये सोक किए हुए राइस हैं, इसमें देखिए मैं इसको जो है पीसूँगी क्योंकि मैं बस चावल का आटा नहीं है तो मैंने एक मिर्ची और गार्लिक जो है उसके क्लोव्स, दो तीन लहसुन की कलियाँ, चावल और हरी मिर्ची, ये सब पीस लिया है। चावल का आटा नहीं था मेरे पास तो बस ये जो है मैं उस पकोड़े में मिलाऊंगी। थोड़ा ना उससे क्रिस्पी सा होता है, थोड़ी एक क्रंचीनेस आती है इसीलिए। अब ये चने मैंने जो है थोड़े से मसाले करते हैं। तो सबसे पहले मैं बेसन डालूंगी इसमें। तो दो तीन चम्मच जैसा मैं इसमें बेसन डाल रही हूँ, ऐसे अंदाजे से थोड़ा बाइंड अप हो ये अच्छे से, ये चने जो है एक दूसरे से ऐसे चिपक जाएंगे। तो उसके बाद में मैं ये जो चावल का जो घोल है ना, ये बैटर तैयार किया है मैंने, ये मैं इसमें थोड़ा सा मिला दे रही हूँ। इससे ना ये कुरकुरे से बनते हैं। फिर थोड़े मसाले मसाले ज़्यादा नहीं इसमें जाते, सिर्फ आप हल्दी का पाउडर और काली मिर्च का पाउडर डालें और लहसुन अदरक का पेस्ट भी ज़रूर डालें। फिर मैंने इसमें डाल दिए हैं प्याज और अच्छे से जो है इन सबको मिक्स कर लें। थोड़ा पानी जो है ध्यान से डालें, नहीं तो अगर ये थोड़ा रनी सा हो गया, थोड़ा सा अगर ये गीला हो गया ना बैटर तो अच्छा नहीं बनता है। तो थोड़ा ध्यान से धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा पानी डालें और अच्छे से जो है इन सबको जो है मिला लें। उसके बाद मैं इसमें डाल रही थोड़ा सा अजवाइन। पकौड़ों में अजवाइन का स्वाद बहुत अलग आता है, आप ज़रूर ट्राई करना। मैं इसमें अजवाइन डालती हूँ, बहुत टेस्टी बनते हैं ये।
और मैंने सब कुछ मिक्स कर लिया है यहाँ पे और उसके बाद मुझे याद आया मैंने इसमें सॉल्ट तो डाला ही नहीं तो आखिरी में मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। आप पहले ही डाल देना। और सब कुछ मैंने अच्छे से मिक्स करके जो है इसको कवर करके रख दिया है। और थोड़ा सा मैंने ये चावल का जो आटा है ना, ये बैटर, उसमें एक और पकौड़े मैं बनाऊँगी तो इसमें थोड़ा सा बेसन डाल ले रही हूँ। थोड़ा सा यहाँ पे डालूँगी मैं हल्दी का पाउडर और थोड़ा सा जिंजर गार्लिक का पेस्ट और नमक और इसमें कुछ भी नहीं जाएगा। थोड़ा सा अजवाइन भी इसमें डाल दें बस। और इसके जो है मैं पकौड़े बनाऊँगी आलू के। ये मैं मेरे बच्चों के लिए बना रही हूँ। चने के भी वो खा लेते हैं, पर उनको आलू वाले पकौड़े जो है ना वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो मैं सोच रही थी मैं जब मैं बना ही रही हूँ चने के पकौड़े तो मेरे बच्चों के लिए जो है उनका फेवरेट भी थोड़ा सा बना देती हूँ। तो बस ये थोड़ा सा पानी डाल के इसमें अच्छा सा एक स्मूथ सा बैटर तैयार कर लेना है। और जो आलू है ना उसको ऐसे स्लाइस में जो है आपको कट करने हैं। तो यहाँ देखिए ये बैटर बहुत बढ़िया सा जो है मैंने तैयार कर लिया है। और ये देखिए ये आलू जो है इस तरह से स्लाइसेस किए हैं। करना कुछ नहीं है, बस ये जो स्लाइस जो है ना ये आलू के इनमें मतलब ये जो बैटर है इनमें डिप करके आपको फ्राई कर देने हैं। तो बस सिंपल से ये पकोड़े जो है मैं रेडी करूँगी। तो चलिए फटाफट से जो है फ्राई करते हैं। तो यहाँ पे तेल अच्छे से गर्म हो गया था तो मैंने इसमें जो है ये चने के जो पकोड़े पहले वो मैं बना दे रही हूँ। अलट पलट के जो है दोनों तरफ़ से अच्छा सा जो है उसको क्रंची होने तक आप जो है इसको फ्राई कर लें। और आप ना एक बार ये पकोड़े जो है एक बार ट्राई करें, मेरे कहने पे बहुत अच्छे बनते हैं। ये देखिए, ये मैंने बना लिया है। और अब देखिए मैं यहाँ पे आलू के जो पकोड़े हैं वो भी यहाँ पे जो है फ्राई कर ले रही हूँ। तो ये भी बहुत सिंपल है, पर ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप कभी इवनिंग में या एज अ कुछ स्नैक्स भी जो है इसको किसी गेस्ट को भी सर्व कर सकते हैं। ये आलू वाले तो झटपट बन जाते हैं। चने के पकौड़े हो सकता है आपको टाइम ले, क्योंकि वो चना सोक करना है इसलिए। और यहाँ पे ये तैयार कर लिए मैंने सारे पकौड़े और जा रही हूँ मैं मेरी फैमिली को सर्व करने इवनिंग स्नैक्स में। तो हम लोग जो है पकौड़े वगैरह खा करके निकल गए हैं थोड़ा सा वॉकिंग करने के लिए। और तो ये मेरी माशू देखिए कैसे जॉगिंग कर रही है। <laughs> नित्या जो ऐसे बहुत दूर तक रनिंग करके चली गई थी। तो मेरी माशू को भी लगा मुझे भी दौड़ना है, सब इतनी आगे आगे भाग रहे हैं। फिर उसके पापा जो है उसकी स्पीड में वॉकिंग करने लगे। तब जाके माशू जो थोड़ा खुश हुई, वरना वो ऐसे रोड पे ही लेट जा रही थी। बस ये एक थोड़ा सा फैमिली टाइम है। शाम को हम थोड़ा सा जो है निकलते हैं, बाहर घूमते हैं अच्छा लगता है। और मैंने दाल सोक किया था ना तो पर यहाँ पे देखिए मेरी खुशी, मेरे हस्बैंड ने खाना ऑर्डर कर दिया, इतना मज़ा आया मुझे। मेरे को ना मतलब बनाने का मन ही नहीं हो रहा था, पता नहीं क्यों कभी कभी ऐसा होता है ना, थक जाते हैं, पूरे दिन तो खाने बनाते हैं तो ऐसा मुझे भी लग रहा था। तो मैंने बोला मेरे को मन नहीं हो रहा खाना बनाने का तो मेरे हस्बैंड ने <laughs> ऑर्डर कर दिया।
तो हमने जो है मसाला डोसा ऑर्डर किया था, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा था। हमने घी मसाला डोसा ऑर्डर किया था। और उसके बाद में ये हमने थोड़ी सी जो है सॉफ्ट ड्रिंक पी थी, जो कि नहीं पीनी है, क्योंकि मसाला डोसा तो हेल्दी था, हमने वो खाया। पर ऐसे ही कभी कभी ऑयली खाओ ना थोड़ा बहुत तो मन करता है। तो इसीलिए हमने जो है बाद में थोड़ी सी वो सॉफ्ट ड्रिंक भी पी ली, बहुत अच्छा था। पर यहाँ देखिए मुझे फिर से घूम फिर के किचन में आना पड़ा। किचन का मुझे काम करने का मन नहीं था बेसिकली। सारे बर्तन जमा हो गए थे तो फिर मैंने सब कुछ जो है किचन पूरा पूरा क्लीन किया है। और कितना भी काम हो ना मतलब ऐसा नहीं है कि आप बस बर्तन वगैरह किचन क्लीन किया आप सोने चले जाओगे। ये देखिए आखिरी के मेरे सारे काम पड़े हैं। पानी बॉटल वगैरह भरनी है मुझे, ड्राई फ्रूट सोक करना होता है यहाँ पे, माशू के लिए मिल्क वगैरह जो है वो भी रेडी करना होता है। तो ये सारे काम कर लिए मैंने। और ये है नेक्स्ट मॉर्निंग, संडे का दिन है ये। अच्छा दिन था, थोड़ी धूप निकली थी, थोड़ी बारिश हो रही थी, तो फिर संडे को थोड़ी सुबह धूप निकली थी तो अच्छा लगा। तो मैं उठ गई थी, नित्या भी आज जल्दी ही उठ गई थी। वैसे वो सोती है, वो खुद ही बोलती है कि संडे है मैं सोऊंगी, लेकिन वो जल्दी उठ गई थी तो वो ऐसे ही हाथ मुँह वगैरह धो करके जो अपना थोड़ा होमवर्क ही कर रही थी, उसका कुछ पेंडिंग था तो वो होमवर्क कर रही थी। और माशू यहाँ पे सो रही थी, वरना माशू मतलब मैं अगर बेड से उठ जाती हूँ तो साथ ही साथ वो भी उठ जाती है, पर आज माशू सो रही थी। और मैंने नित्या को पूछा आप क्या खाओगे, तो उसको तो ऐसा था कि मुझे ना मैगी दे दो, पर मेरा बिल्कुल भी मन नहीं था मैगी मतलब खाने के लिए। छुट्टी वाले दिन ना अगर दो हफ्ते हो गए या तीन हफ्ते हो गए, नित्या को जो मैगी याद आ जाती है, तो वीकेंड में ही मतलब मैं उसको दे देती हूँ कभी, स्कूल डेज़ में तो पॉसिबल नहीं है और स्कूल में अलाउड भी नहीं है। तो नित्या बिल्कुल प्लेन मैगी खाती है, सिर्फ बॉईल करके, पर मैंने जो है यहाँ पे थोड़ी वेजिटेबल्स वगैरह डाल दी है, मैं प्लेन मैगी नहीं देना चाह रही थी उसको। और यहाँ देखिए मेरी माशू उठ गई है, माशू को भी बड़े ही बेसब्री से इंतज़ार है यहाँ पे मैगी बनने का। तो यहाँ मैगी जो है मेरी बन गई है, बहुत बढ़िया सी मैगी मैंने बना ली है मेरे बच्चों के लिए, पर ये मैगी ज़्यादा ही थी थोड़ी। और अब जो है मैं इन दोनों को जा रही हूँ नहाने, तो थोड़ा सा पानी जो है थोड़ा सा गर्म कर ले रही हूँ। रात को बारिश हुई थी तो क्या होता है ना, टंकी में जो पानी है ना थोड़ा ठंडा आता है, तो इसलिए हल्का सा जो है मैं पानी यहाँ पे गर्म कर ले रही हूँ। थोड़ा सा पानी जो अगर मैं मिला देती हूँ ना तो थोड़ा नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाता है, तो बच्चे आराम से उससे नहा लेते हैं। और यहाँ पे मैंने कुकर में दाल चढ़ा दी है, क्योंकि रात को मैंने दाल जो सोक की थी ना वो रह गई थी, तो मैंने सोचा सुबह ही उसको बॉईल कर लेते हैं पहले। फ्रिज में रख दिया था वैसे मैंने। और मेरे दोनों बच्चे जो हैं वो रेडी हो गए हैं, नहा लिया है इन लोगों ने और ब्रेकफास्ट भी कर लिया। माशू तो पहले ही कर ली थी, नित्या अपना ब्रेकफास्ट कर रही है। और देखिए मैंने बनाया पोहा, मुझे मैगी खाने का बिल्कुल भी मन नहीं था तो मैंने अपने लिए पोहा बनाया। मुझे पोहा बहुत पसंद है पर मैं बना ही नहीं पाती हूँ, सिर्फ वीकेंड में ही कभी बना पाती हूँ, क्योंकि अदर डे ना मतलब अलग अलग कितना मैं बनाऊँ ब्रेकफास्ट, ऐसे करके नहीं बना पाती हूँ। टिफ़िन वगैरह भी मुझे पैक करना होता है इसलिए। और नित्या जो है नहीं खाती है पोहा।
और धूप अच्छी आती है ना तो बहुत मन खुश हो जाता है, क्योंकि अच्छे से ना बहुत सारे कपड़े वगैरह सूख जाते हैं कड़क, और थोड़े अगर डोरमेट वगैरह है ना तो वो भी सुखा देती हूँ मैं। धूप के कपड़ों की ना मतलब अलग ही वाइब रहती है। कपड़े सूख जाते हैं मेरे मशीन में ड्राई होते हैं, पर फिर भी ना धूप के कपड़े मुझे ज़्यादा पसंद आते हैं सूखे हुए। अलमीरा वगैरह में रखो या रखो तो अच्छे रहते हैं, अदरवाइज़ ना सीलन सी लग जाती है कपड़ों में भी, ऐसे कुछ मुझे ना वाइट वाइट से दिखते हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर लगातार बारिश होती है तो ऐसा ही मौसम बन जाता है। यहाँ पे मैं सब्ज़ी बना रही हूँ, ये सीम की सब्ज़ी है, इसको हम सीम बोलते हैं, आपको उधर क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता है, मैं आपको दिखा दे रही हूँ। ये देखिए इतने ये फ्लैट फ्लैट से है ना, और इसकी सब्ज़ी मुझे बहुत पसंद है। एवरीडे कुछ एक ही जैसी सब्ज़ी खा के मैं बोर हो जाती हूँ, तो मुझे लगता है कुछ अलग सब्ज़ी होनी चाहिए। तो ये कभी कभी मिलती है तो मेरे हस्बैंड लेके आते हैं और मुझे ये सब्ज़ी बहुत पसंद है। सिंपल तरीके से मैं बस कढ़ाई में बना रही हूँ। तेल गर्म होने के बाद मैंने इसमें डाला है पंचफोरन, और ये जो सब्ज़ी है इसको पहले अच्छे से भूनूंगी, फिर इसमें मैं आलू के साथ इसको मिक्स करके बनाऊंगी। तो आलू मैं बाद में डालूंगी, पहले इसको भून ले रही हूँ। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिए है स्लाइस करके थोड़े से प्याज, वो भी जो है इसके साथ थोड़े से भुन जाएंगे अच्छे से। मैंने इसे कवर कर दिया था ताकि ये जो है ना अच्छे से थोड़ा भुन जाए। मैंने आलू भी इसमें डाल दिया था और थोड़ा सा मैंने इसमें नमक डाल के जो है इसको सॉफ्ट होने के लिए रख दिया है। अब मैं इसमें जो है थोड़े मसाले डालूंगी। ये सारी चीज़ें जो है अच्छे से हमारी जो है भुन गई है। तो इसमें सबसे पहले मैंने डालूंगी सरसों जो है मैंने पीस करके डाला। मस्टर्ड सीड होता है ना, उसको आप पीस करके डालें। तो ये ना एक देसी है, मतलब इस तरह से मेरे ससुराल में बनता है, पर उसको उसको तो मिक्सी में करते हैं, मैंने ड्राई पीस करके रख लिया था। तो मैंने मस्टर्ड सीड जो है वो मतलब मतलब पीस के डाला है। बाकी जो रूटीन के मसाले होते हैं, हल्दी, धनिया, जीरा पाउडर, और थोड़ी सी मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाला है और नमक। और उसके बाद में अच्छे से जो है इनको फिर से सारे मसालों के साथ भी भून लेंगे। तब तक मैं यहाँ पे सैलड कट कर ली, थोड़े से जो है सब्ज़ी मैंने फिर से कवर कर दिया है। सब्ज़ी आप जितना भून के बनाएंगे ना सब्ज़ी अच्छी बनती है। तो मैं कोशिश करती हूँ थोड़ी अगर कढ़ाई में सब्ज़ी बना रही हूँ तो प्रॉपर भून के बनाऊँ। तो उसके बाद मैंने आखिरी में इसमें डाल दिए टमाटर। टमाटर जल्दी पक जाते हैं तो इसलिए मैंने पहले नहीं डाला, क्योंकि हम सभी ना तैयार हुए थे कहीं जाने के लिए, पर जाना हो नहीं पाया, थोड़ा मन ऐसे ही दुखी हो गया था। बच्चे मेरे रेडी थे, पर मैंने आपको दो तीन पिछले ब्लॉग में बताया था ना, मैं ब्लाउज़ देने गई थी सिलवाने के लिए। साड़ी है कुछ मेरे आगे जो है कुछ फंक्शन आ रहा है तो मैंने साड़ियाँ वगैरह जो लेकर आई, पर मैं उसका ब्लाउज़ वगैरह जो है घर से आई मैं भी, पर सिलवाना भूल गई, तो मैंने दिए थे। तो वही मैं लेने के लिए जाने वाली थी, लेकिन उन्होंने कहा शाम को आना। अगर हम जाते तो शायद हम लंच भी बाहर ही करके आते, पर नहीं गए तो मैं जो है आराम से यहाँ पे लंच बना रही हूँ। अभी मैं बना रही हूँ यहाँ पे रायता, ये बूंदी का रायता है सिंपल सा। बूंदी भी हमने घर में बनाई थी तो मैं उसी का जो है रायता बना रही हूँ। सब्जी में भी मैंने पानी वगैरह डाल के जो है वापस से कवर कर दिया है। सब्जी जो है बन गई है।
और राइस मैंने रख दिया है। तो बस मेरा यहाँ पे लंच जो है वो रेडी है और यहाँ मेरी माशू जो है वो खेल रही है। छुट्टी का दिन था, मेरे हस्बैंड भी घर में थे तो वो अपने डैडी के साथ ही यहाँ पे खेल रही है और उसको अपने डैडी के साथ ही खेलना कुछ ज़्यादा ही पसंद है। फिर वो नीचे चले गए तो मैं मतलब वो भी उसको बुला रहे थे, नीचे आ जाओ, नहीं आई तो मैंने बोला आ जाओ माशू तो नहीं आई। फिर मैं उसको जो है ज़बरदस्ती नीचे लेकर के गई, यहाँ पे अकेले उसको छोड़ना पसंद नहीं है। थोड़ा सा ना ये ओपन है तो ऐसे डर लगता है गिरने का। और यहाँ जो है मिल लीजिए मेरी माशू से और मेरी माशू आप लोग को कुछ कह रही है, उसकी बातें जो है सुन लें आप। तो वो कह रही है कुछ इस तरह से लाइक कर दो। <laughs> ये देखिए। तो इस वीडियो को अभी लाइक करें आप। और यहाँ पे मेरा पूरा लंच जो है बन गया है। और ये सब्ज़ी जो है बहुत ही बढ़िया बनी थी। मैं आ गई हूँ किचन में अभी सबका लंच जो है वो सर्व करने के लिए। और ये है आज का संडे स्पेशल हमारा लंच। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना। नेक्स्ट Vlog में मिलती हूँ मैं आपको। Thank you for watching.